नमस्ते, आज हम बनाने जा रहे हैं गोवा का ट्रेडिशनल baath cake. ये बनता है कोकोनट से, इसलिए इसका टेस्ट इतना यूनिक होता है, इतना इतना टेस्टी होता है। और ये बनाया जाता है गोवा में क्रिसमस के टाइम पे। इसमें एग डाला जाता है, लेकिन मैं इसे एगलेस बना रही हूँ। तो अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं। और इसे बनाना इतना आसान है कि अगर आपने पहले कभी कोई केक नहीं बनाए होंगे और पहली बार कोई केक बना रहे हैं तो भी आप इसे परफेक्ट बना सकते हैं। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसे बनाने के लिए हमने एक कप सूजी लिया है, जिसे मैंने पीस कर लिया है, मतलब उसे ग्राइंड कर लिया है मिक्सर जार में एक बार, ताकि ये अच्छे से बारीक हो जाएगी तो बहुत अच्छे से केक बनाते बनेगा। अब इसमें हम डालेंगे एक कप दूध, फुल फैट मिल्क डालिएगा, नॉर्मल टेम्परेचर का। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें इस टाइम पे अगर आप अंडा डाल रहे हैं तो दो एग डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे एगलेस बना रही हूँ। इसके लिए मैं इसमें डालूंगी एक चौथाई कप दही। दही ताज़ा होना चाहिए, खट्टा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो ध्यान रखिएगा। तो अब इसमें मैंने डा-, डाल दिया है दही। मिक्स करने के बाद इसे दस से पंद्रह मिनट रेस्ट करने देंगे ताकि सूजी अच्छे से भीग जाए, अच्छे से फूल जाए। और तब तक के लिए हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो हमने ये नारियल है, ये ताज़ा नारियल है जिसे फोड़ा, पूरा एक फुल नारियल है। उसका ब्राउन वाला पार्ट हम चाकू के मदद से निका-, निकाल देंगे और जो वाइट वाला है उसे हम यूज़ करेंगे। तो इसे इस तरीके से निकाल लीजिए। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है, इस मतलब इसे बनाना आसान है और इसका फ्लेवर ना कुछ अलग ही है। तो इसे हमने बारीक बारीक काट कर एक जार में ले लेंगे, साथ में दो इलायची डालेंगे। तो देखिए इसमें कोई एसेंस नहीं डल रहा है, एक देसी केक जैसा टेस्ट रहता है इसका। इसमें हमने इलायची डाला है और इसे पल्स मोड पे धीरे धीरे करके पीस लेंगे। जब ये बारीक हो जाएगा तो इसे हम ले लेंगे सूजी में। तो देखिए सूजी को रखे हुए काफ़ी टाइम हो गया है, दस से पंद्रह मिनट में वो अच्छे से फूल चुकी है। तो इसमें हम ये पिसा हुआ नारियल और इलायची मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे हम शक्कर। शक्कर एक कप मैंने लिया है पिसी हुई शक्कर। तो चम्मच, एक दो चम्मच कम ज़्यादा हो जाती है शक्कर तो कोई बात नहीं। इसे डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें तो देखिए बहुत अच्छा सा केक बनता है ये। तो अगर आप का दे, पहली बार बना रहे हैं तो बनाइएगा ज़रूर, बहुत अच्छा लगेगा आपको इसका टेस्ट। ये तो मेरी गारंटी है, मैंने भी बनाया था तो मुझे बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगा था। और अब मैंने डाला है दो सैसे दस रुपये वाले जो दूध पाउडर आते हैं उसके दो पैकेट डाले हैं, मतलब ये लगभग पचास ग्राम है। अगर आप दूध पाउडर नहीं डाल रहे हैं तो कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं।
वो भी करीब इतना ही 50 ग्राम करीब आप डाल लीजिएगा। तो दे, और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लेकिन हाँ, दूध पाउडर और कंडेंस्ड मिल्क ज़रूर डालिएगा, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब मैंने डाला है पिघला हुआ बटर या घी डालिए, एक चौथाई कप डालिएगा, ज़्यादा नहीं, इतना डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब तक आप इसे मिक्स कर रहे हैं, अगर आप अवन पे बना रहे हैं तो आप उसे प्री हीट करने रख दीजिएगा। अगर आप गैस में बना रहे हैं कुकर या कढ़ाई पे तो भी आप उसे गर्म करने रख दीजिएगा। और तब तक मैं मोल्ड पे ग्रीस कर लीजिएगा, तेल, घी या बटर। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच करीब बेकिंग सोडा। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कट एंड फोल्ड मेथड से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो देखिए, इसे बनाइएगा ज़रूर और आप कहाँ से देख रहे हैं ये वीडियो ज़रूर बताइएगा कि मेरा वीडियो कौन-कौन देखता है, कितने सारे लोग देखते हैं, कहाँ से देखते हैं। अच्छा लगता है ये सब सुनकर। इसे ज़रूर मुझे, और हाँ, इसे बनाने के बाद अगर आप बनाएं इसे तो फ़ोटो खींचकर और इसको आप अपलोड कीजिएगा कमेंट बॉक्स पे और बताइएगा कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा है। तब तक मैं, मैंने क्या किया, मैं अवन पे बना रही हूँ तो मैंने प्री हीट करने रख दिया है। अगर आप कुकर में बना रहे हैं कढ़ाई में तो उसे भी करने रख दीजिएगा, तो वो काम भी एक तरफ करते जाइएगा। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे मोल्ड पे। देखिए, बटर पेपर लगाना उतना नेसेसरी नहीं है, लेकिन घी या बटर ज़रूर लगाइएगा, ग्री-, ग्रीस ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो ये चिपक सकता है। अब इसे हम ड्राई फ्रूट से सजा देंगे। डेकोरेशन वाला स्किप भी कर सकते हो और चाहे तो आप पिस-, पिस्ता डाल दीजिए या फिर किशमिश भी डाल सकते हैं। मैंने काजू बादाम बस डाला है। और अब इसे हम बेक करने रखेंगे कन्वेक्शन अवन पे, प्री हीटेड अवन पे 180 डिग्री सेल्सियस पे 40 मिनट्स के लिए। अगर आप इसे कढ़ाई या कुकर में बना रहे हैं तो धीमी आंच में 45 से 50 मिनट के लिए बेक कीजिएगा ढककर, तो ये आराम से पक जाएगा। देखा, देखिए इसका कॉर्नर जो दिख रहा है ना छूटा हुआ सा, मतलब ये पक चुका है। फिर भी आप इसे ठंडा करने के बाद ही अनमोल्ड करना, डायरेक्ट गरम-गरम में मत करना, नहीं तो अच्छे से वो निकल नहीं पाएगा। ठंडा होने पे करिएगा और इसे ज़रूर इंजॉय कीजिए। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। इसका टेस्ट इतना लाजवाब है, बहुत ही टेस्टी है ये। और इस तरीके का केक अगर आपने कभी नहीं खाए होंगे, मुझे अगर आपने कभी गोवा में इस तरीके का ये वाला केक नहीं खाए है तो आपके लिए पहला केक होगा जो कि बहुत ही टेस्टी है और एक तरफ से ये थोड़ा सा हेल्दी भी है। तो ज़रूर बनाइएगा, पसंद आने पे लाइक और शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।